Hey everybody, good morning all of you, welcome you all to Mission Competition. मैं raahul gupta आपसे स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, जैसा कि आप सब जानते हैं, हमारा Target बैच चल रहा है क्रैश कोर्स Bihar daroga 2021 PT के लिए, और उसमें उससे रिलेटेड हमारे काफ़ी सारे वीडियोस आ चुके हैं, लगभग चार पांच वीडियोस आ चुके हैं। आपने अगर नहीं देखे हैं, सभी का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया, वहां से आप जाकर डायरेक्टली देख सकते हैं। अभी जो वीडियो होगा ये होगा Mugal वंश और बाबर एवं हुमायूं के ऊपर। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट वीवीआई चैप्टर है और टॉपिक्स है जिसको हम स्किप नहीं कर सकते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। और इस वीडियो में मैं आपके लिए सारे के सारे क्रीम ही बस छांट के ला रहा हूं, जो कि एग्जाम में इनके आने के 100% चांसेस हैं, आएंगे ही आएंगे, लड़ेंगे ही लड़ेंगे। तो इसको आप स्किप ना करें, पूरा वीडियो अंत तक देखें, क्योंकि इसमें सिर्फ और सिर्फ क्रीम है, पानी मैंने छांट दिया है। ठीक है, चलिए बिना देरी किए फटाफट से ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। चलिए, हमारा जो फर्स्ट पॉइंट है, देखिए, भारत, मध्यकालीन भारत के Mugal शासक मूलतः कौन थे? तो ये जो है ना बेसिकली चगतई तुर्क थे। कौन थे? तो ये चगतई तुर्क थे। ठीक, भारत में Mugal शासन का स्थापित किसने स्थापित स्थापित करने के पश्चात जहीरुद्दीन मोहम्मद ने अपना नाम क्या रखा? तो उसने बाबर अपना नाम रखा। ठीक है, भारत में Mugal शासन स्थापित करने के बाद जहीरुद्दीन मोहम्मद ने अपना नाम क्या रखा? तो बाबर रखा। ठीक है, देखिए अब जो यहाँ है खानवा का युद्ध का यहाँ बात बोला जा रहा है। खानवा का युद्ध जो है दिल्ली आगरा क्षेत्र में बाबर की स्थिति सुदृढ़ हो गई खानवा के युद्ध से, और उसके बाद उसने अपनी जो है ना मोदनी राय पर आक्रमण कर दिया। ठीक है, जब उसकी स्थिति एकदम सुदृढ़ हो गई तब उसने मोदनी राय पर आक्रमण किया और उसके बाद खानवा उनवा का जो एरिया है उसने जीता। चलिए नेक्स्ट इधर देखिए पॉइंट है, इधर नेक्स्ट जो पॉइंट है क्या है, बाबर मूलतः कहाँ का निवासी था? देखिए बाबर जो है ना मूलतः ये फरगान का निवासी था, जो अब करेंट टाइम में उज्बेकिस्तान में ये एरिया पड़ता है। ठीक है, अगर बोला जाए फरगान कहाँ है, Fergana, I am sorry Fergana कहाँ है, तो ये करेंट टाइम में उज्बेकिस्तान में है। बाबर अपने पिता के पक्ष में तैमूर वंश का था तथा माता के पक्ष से अगर बोला जाए तो चंगेज खां यानी मंगोल शासक के वंश का था। ठीक है, ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है कि बाबर के पिता जो है किस वंश से थे, तो वो तैमूर वंश से थे। ठीक है, और ये जो है माँ की ओर से चंगेज खां वंश से था। अब देखिए तैमूर वंश से संबंध होने के कारण मुगलों को ना तिमूरियन भी कहा जाता था। ये वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट मैंने आपको बताया है, ध्यान रखें, तैमूर वंश से इनका रिलेशन होने की वजह से मुगलों को तिमूरियन भी कहा जाता है। ठीक है, चलिए अब यहाँ से इंपॉर्टेंट अब पॉइंट्स स्टार्ट हो रहे हैं बाबर से रिलेटेड। चलिए उसके बाद हुमायूं भी इसमें आएंगे अभी। चलिए, तो भारत में Mugal साम्राज्य की स्थापना किसके द्वारा की गई? तो बाबर के द्वारा की गई। मध्यकालीन भारत में Mugal शासक विस्तृत जो है कौन थे? तो चगतई तुर्क थे ये। ठीक है, ध्यान रखें, Mugal सॉरी मध्यकालीन भारत में Mugal शासक विस्तृत कौन थे? तो ये चगतई तुर्क थे। बाबर को भारत पर आक्रमण करने के लिए किसने आमंत्रित किया था? तो बाबर को भारत पर आक्रमण करने के लिए आलम खां और राणा सांगा ने इनविटेशन दिया था। ठीक है, अब यहाँ देखिए पानीपत का जो फर्स्ट युद्ध हुआ था, पहला युद्ध, वो इक्कीस अप्रैल पंद्रह सौ छब्बीस को बाबर तथा इब्राहिम लोदी के बीच हुआ था, जिसमें बाबर ने इब्राहिम लोदी को बुरी तरह से हराया था और भारत में Mugal साम्राज्य की नींव इसने डाली थी। ठीक है, किसको हरा के? तो पानीपत के प्रथम युद्ध में बाबर जो है इब्राहिम लोदी को हरा के इसका नींव डाला। और इब्राहिम लोदी का जो है ना राणा सांगा जो है ये चचेरा भाई था, इसने जो है इसको इनविटेशन दिया था बाबर को कि आइए इस पर हमला कीजिए और फिर हमको जो है वो उस एरिया का सूबेदार बना दीजिएगा और आप राज कीजिएगा। बाबर ने अपने बाबर ने किस युद्ध में तुलुग तुलुगमा पद्धति का प्रयोग किया था? बाबर ने किस युद्ध में तुलुगमा पद्धति का यूज़ किया था? तो पानीपत का फर्स्ट वॉर जो इब्राहिम लोदी के अगेंस्ट ये लड़ा था, कब? 1526 में, इक्कीस अप्रैल 1526 को जो लड़ा था, उसी में पानीपत में प्रथम युद्ध में इसने तुलुगमा पद्धति का यूज़ करा था। सबसे पहले तोपों का जो यूज़ किया था ना, आर्टिलरी की बात की जाए, ठीक है, तो सबसे पहले तोपों का युद्ध किस युद्ध में किया गया? तो पानीपत के प्रथम युद्ध में ही किया गया, ठीक है। बाबर ने जिहाद का नारा किस युद्ध में दिया? देखिए ये इंपॉर्टेंट है, ये पूछा जाता है, जिहाद का नारा बाबर कब दिया? तो ये खानवा के युद्ध में दिया था, ठीक है, खानवा के युद्ध में दिया जिहाद का नारा। खानवा के युद्ध में विजय के बाद बाबर ने कौन सी उपाधि धारण की? तो देखिए इसने गाजी की उपाधि धारण की। और गाजी मतलब क्या होता है? तो काफिरों को मारने वाला। अब काफिर किसको बोलते हैं? तो काफिर वो होता है जो गैर मुस्लिम होता है, वो सारे काफिर, सीधी सी बात है, ठीक है। इनके हिसाब से जो गैर मुस्लिम, जो इस्लाम के बाहर वाले हैं, वो सारे काफिर, ठीक है। बाबर ने तुर्की भाषा में तुजुके बाबरी यानी बाबरनामा नामक आत्मकथा लिखी थी, ठीक है। इसकी जो तुर्की भाषा में इसने लिखी तुजुके बाबरी, ठीक है, और हिंदी भाषा में फिर इसको बाबरनामा कहा गया। बाबर ने अपनी आत्मकथा बाबरनामा में किस हिंदू राज्य, ठीक है, का इसका उल्लेख किया? तो उसने मेवाड़ और विजयनगर राज्य, हिंदू राज्य का इसने अपने बुक में बाबरनामा में इसने उल्लेख करा है। बाबरी मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? ये इंपॉर्टेंट है बहुत, अभी ये ट्रेंड में भी रहा है ये टॉपिक। तो मीर बाकी ने बाबरी मस्जिद का निर्माण करवाया, मीर बाकी इसका सेनापति था, ध्यान रखें इस बात को, ठीक है। अब देखिए इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट, बाबर के द्वारा लड़े गए युद्ध, ये पूछता है। पानीपत का प्रथम युद्ध लड़ा 1526 में, किसके अगेंस्ट? इब्राहिम लोदी के अगेंस्ट, ठीक है। उसके बाद खानवा का युद्ध लड़ा 1527 में, ठीक है, राणा सांगा के अगेंस्ट, ठीक है। उसका चंदेरी का युद्ध लड़ा 1528 ईस्वी में मेदिनी राय के अगेंस्ट, और घाघरा का युद्ध लड़ा ये 1529 में महमूद लोदी के अगेंस्ट, ठीक है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्योंकि इससे क्वेश्चन बनते हैं, तो इसको याद रखना बहुत जरूरी है। उपयुक्त जो यहाँ पे लिखा जा रहा है, उपयुक्त सभी युद्ध में बाबर की विजय हुई थी, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ये जितना भी लड़ाई लड़ा ये चारों, इन चारों में ये जीता था, ये इंपॉर्टेंट है जानने वाली बात, ठीक है। अब देखिए लेनपुल ने जो है इसने हुमायूं पर टिप्पणी की है। क्यों टिप्पणी की है? क्योंकि हुमायूं जो है ना बाबर का ये पुत्र था और ये बिल्कुल निकम्मा था। ये बाबर के द्वारा दिया गया जो लेगेसी था, जो इसको बिल्कुल एक मतलब बना बनाया साम्राज्य मिल गया, इसको ये संभाल नहीं पाया। तो लेनपुल ने क्या टिप्पणी की कि हुमायूं पर इसने टिप्पणी करी है, कहा है कि हुमायूं जीवन भर लड़खड़ाता रहा और लड़खड़ाते हुए अपनी जान दे दी। इसने ये कहा है। क्यों? क्योंकि इस हुमायूं की मृत्यु जो है पुस्तकालय के सीढ़ियों से गिरने की वजह से इसकी हुमायूं की मृत्यु हो गई थी, ठीक है, इस वजह से इसने ये टिप्पणी की। चलिए नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट पॉइंट है बाबर ने आक्रमण के समय भारतीय राज्य, बाबर के आक्रमण के समय भारतीय राज्य कौन कौन से थे? देखिए तो विजयनगर साम्राज्य था, उस, उसके शासक उस समय कौन थे? कृष्णदेव राय थे, ठीक है। उसका दिल्ली का सल, दिल्ली था, दिल्ली सल्तनत, उस समय इब्राहिम लोदी वहाँ का शासक था। उसका बंगाल था, बंगाल में नुसरत शाह था, और मेवाड़ था, मेवाड़ में राणा सांगा था, ठीक है, याद रखें। तो राणा सांगा और इब्राहिम लोदी से तो इसने लड़ाई लड़ी और जीत भी गया था, ठीक है। अब देखिए बाबर को उसकी उदारता के कारण लोग उसे किस नाम से पुकारते थे? तो बाबर की उदारता के कारण से उसे लोग कलंदर कहा करते थे, ठीक है, क्योंकि वो बहुत दान धर्म भी किया करता था। आगरा में किसने ज्योतिमय विधि से बाग यानी आराम बाग नूरे अफगान के नाम से लगवाया था? तो बाबर ने लगवाया था, ठीक। हुमायूं ने चुनार दुर्ग पर प्रथम बार कब आक्रमण किया था? देखिए हुमायूं जो है ना चुनार के दुर्ग पर सबसे पहली बार 1532 में आक्रमण करा था। देखिए हुमायूं ने कलिंजर का अभियान किस वर्ष किया था? तो हुमायूं ने कलिंजर का अभियान 1530 ईस्वी में करा था, ठीक है। कौन सा मुगल शासक ज्योतिष में विश्वास करता था? तो हुमायूं था, ये काफ़ी अंधविश्वासी टाइप का था, ठीक है। ये ज्योतिष शास्त्र में काफ़ी ज़्यादा ये बिलीव करता था, एस्ट्रोलॉजी, न्यूमरोलॉजी वगैरह इन सब में, ठीक है। और दिन के हिसाब से अलग अलग कपड़े भी पहनता था, ये बहुत ज़्यादा अंधविश्वासी था। 26 जून पंद्रह को चौसा का युद्ध में हुमायूं को किसने पराजित किया था? तो चौसा के युद्ध में हुमायूं को पराजित किया था शेरशाह सूरी ने, ठीक है, ध्यान रखें इस चीज़ को। अब देखिए चौसा के युद्ध के दौरान निजाम नामक एक भिश्ती था जो हुमायूं की जान बचाया। हुमायूं जो है युद्ध में लड़ते हुए वो मतलब नदी में कूद गया था, मतलब गिर गया था और वो उसको तैरना आता नहीं था, वो लगभग डूब ही जाता, लेकिन ये निजाम नाम का एक भिजती था, भिजती मतलब क्या, नाविक, वो उसका जान बचाया। और इसलिए हुमायूं जो है उसका एहसान मानने के लिए उसको आधे दिन के लिए बादशाह बना दिया और इस आधे दिन में ही उसने चमड़े का सिक्का भी जारी कर दिया था, ये भिजती जो था निजाम, ठीक है। बाद में हुमायूं ने इसको कैंसिल भी किया, ठीक है। किस युद्ध में पराजित होने के बाद हुमायूं को दिल्ली की गद्दी छोड़कर भागना पड़ा? तो बिलग्राम बोल लें या कन्नौज का युद्ध बोल लें, 1540 में लड़ा था और यहाँ हारने के बाद फिर वो भाग गया था वहाँ से, ठीक है। किस युद्ध में विजय के बाद हुमायूं दिल्ली पर दोबारा से शासक बना? तो सरहिंद का ये युद्ध लड़ा था 1555 में, उसके बाद ये दोबारा से जो है ये हुमायूं दिल्ली का दिल्ली पर हुमायूं आसीन हुआ, दिल्ली की गद्दी पर। अब देखिए वर्ष 1526 में हुमायूं की मृत्यु किस कारण से हुई? तो हुमायूं की मृत्यु मृत्यु जो हुई वो पुस्तकालय एक था जिसका नाम था दीने पनाह, उसमें वो जो है जाके किताबें पढ़ रहा था और फिर ऊपर से उतरते हुए सीढ़ियों से वो गिरा, जिसके कारण से उसका मृत्यु हो गया। स्वर्ण सिक्का जारी करने वाला प्रथम मुगल शासक कौन था? तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, वीवीआई है, बिल्कुल इसको ध्यान रखें। स्वर्ण सिक्का जारी करने वाला जो प्रथम मुगल शासक बोला जाए तो हुमायूं था, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है।
देखिए, हुमायूं के मकबरा का निर्माण किसने करवाया? तो उसकी पत्नी हाजी बेगम के द्वारा हुमायूं का मकबरा का निर्माण करवाया गया था। कहाँ करवाया गया? दिल्ली में करवाया गया। ठीक है, किससे बना था? तो व्हाइट मार्बल, श्वेत संगमरमर से ये निर्मित था और ये भारत का प्रथम दोहरे गुंबद वाला मकबरा था। ठीक है, ध्यान रखें, हुमायूं का मकबरा जो है भारत का प्रथम दोहरे गुंबद वाला मकबरा था। तो फ्रेंड्स, ये था आज का हमारा Mugal वंश और बाबर एवं हुमायूं से रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट वीवीआई टॉपिक्स। उम्मीद करता हूँ वीडियो आप लोगों को काफ़ी पसंद आया। वीडियो का सलाह कमेंट करके जरूर बताएं और अपने अच्छे अच्छे फीडबैक्स और राय हमें जरूर दिया करें। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। Till then take care, bye bye and God bless you all.